नमस्कार दोस्तों, Study Glows में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज इस लेक्चर के माध्यम से हम बहुत इंपॉर्टेंट एक्रोनिम bipoc के बारे में डिस्कस करेंगे, जो ब्लैक्स के साथ होती आई जाति और समाज में व्हाइटिश सुप्रीमेसी के अगेंस्ट आवाज बुलंद करके इंटरनेट पर खूब ट्रेंड में रहा। गूगल ट्रेंड्स के आंकड़ों की माने तो मई 2020 में जॉर्ज फ्लॉयड, ब्रियाना टेलर और अहमद ऑर्बरी की मौत के बाद ये acronym black lives matter movement को कोइंसाइड करते हुए इंटरनेट पर छाया रहा। सो डिस्कस करेंगे इस टॉपिक को और जानेंगे कि आखिर ये bipoc है क्या और ये एक्रोनिम कहाँ से आया और कुछ पैमानों पर इसका क्रिटिसिज्म होता है, उसको भी वीडियो लेक्चर में देखेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मेरी Facebook प्रोफाइल Rashi Singhal पर पूछ सकते हैं, मैं जरूर आंसर करूंगी। सदियों से united states ऑफ अमेरिका में रेशियल माइनॉरिटीज को गलत तरीके से डिस्क्राइब किया जाता है। मतलब जो काले लोगों को डिस्क्राइब करने की लैंग्वेज है, जो भाषा है, वो अक्सर विवादों में देखी जाती है। यहाँ पर काले लोगों को बहुत सारे नामों से जाना जाता है, जैसे ये लोग इन्हें black Americans, african american, Negro, coloured और भी बहुत कुछ कहकर पुकारते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। जो ऐसी कड़ी में ये जो एक्रोनिम है bipoc, वो काफी ट्रेंड में रहा। BIPOC stands for black, indigenous and people of colour. देखिए जो bipoc है वो वैसे तो अभी ही स्टार्ट हुआ है, लेकिन जो इसके तीन लेटर्स हैं poc, वो 1960 से ही यूज होते आए हैं और इसने ब्लैक, ब्राउन और, और जो कलर्ड वर्ड यूज होता है ब्लैक पीपल के अगेंस्ट, उन्हें रिप्लेस किया था। हालांकि जो bipoc है वो 2013 में ट्विटर पर ट्रेंड हुआ और मई 2020 में जॉर्ज फ्लॉयड की मृत्यु के बाद तो ये बहुत बुरी तरह ट्रेंड कर गया था ट्विटर पर, राइट। तो जो bipoc है इसे चलाने का अक्सर मोटिव क्या है, हम bipoc movement चलाते क्यों हैं, आपको इतना समझ आ गया होगा, लेकिन मैं बताती हूँ कि ऐसा क्यों करते हैं। देखिए इसका यही मोटिव है कि हम स्किन के कलर, रेस और हेयर्स में जो डाइवर्सिटी देखी जाती है, जो विविधता है, उसे स्वीकारें और व्हाइटिश सुप्रीमेसी को पूरी तरह से खत्म किया जाए। इसी बात पर मुझे ऑड्रे लॉर्ड की एक बहुत खूबसूरत कोट याद आती है। उन्होंने कहा है कि it is not our differences that divide us, it is our inability to recognize, accept and celebrate that differences. इसका मतलब है कि हमारे डिफरेंसेस, हमारे मतभेद हमें नहीं बांटते, ये हमारी असमर्थता है, हमारी इनएबिलिटी है जो हम इन डिफरेंसेस को स्वीकारते नहीं हैं, इन्हें सेलिब्रेट नहीं करते। भगवान ने हमें डाइवर्स रूप में बनाया है, इसे सेलिब्रेट करना चाहिए, लेकिन हम इसके खिलाफ मतभेद करते हैं, हम लोगों में आकर मतभेद करने लगते हैं। तो ये जो एक्रोनिम है उस भेदभाव को दिखाती है जो आजकल ज्यादातर इंडस्ट्रीज में भी देखा जाता है। मोस्ट प्रोमिनेंटली कॉस्मेटिक इंडस्ट्रीज में बहुत ज्यादा ये जो वर्ड है उसकी वजह से बहुत ट्रेंड में रहा। देखिए वहां जो ज्यादातर है एडवर्टीजमेंट अगर आपने देखा होगा तो ये कहकर दिया जाता है कि अगर आप इस प्रोडक्ट को यूज करोगे, ज्यादातर प्रोडक्ट्स का बोल रही हूं मैं, तो आप गोरे हो जाओगे। तो इससे तो सीधे सीधा आप ये कह रहे हैं कि जो काले लोग हैं उनके खिलाफ आप समाज में भेदभाव कर रहे हैं, राइट। तो लोगों को क्या होता है कि इस चीज से दिमागी तौर पर परेशानी होती है, उन्हें मेंटल प्रेशर क्रिएट होता है, वो ये सोचने पर मजबूर होते हैं कि वो सुंदर नहीं है, वो ब्यूटी स्टैंडर्ड्स को मीट नहीं करते, राइट। तो इससे क्या है, समाज में मेंटल प्रेशर भी क्रिएट कर रहे हैं आप ब्लैक पर्सन्स के खिलाफ। और इसका क्रिटिसिज्म किन पैमानों पर होता है, देखिए ये जो BIPOC टर्म है वो अलग ग्रुप के लोगों को एक ही कटघरे में लाकर खड़ा कर देती है। मतलब अगर कोई पर्सन ब्राउन है, ब्लैक है, नीग्रो है, african american है, सबको एक प्लेस पर लाकर इकट्ठा कर दिया, जबकि सबके लिए एक अलग स्पेशलाइज्ड सॉल्यूशन होना चाहिए, क्योंकि ऐसा नहीं है कि इन लोगों के साथ एक तरह की ही जाति की जाती है, एक ही तरह का इनजस्टिस होता है। ब्राउन के साथ थोड़ा कम होता है कहीं, अफ्रीकन के साथ, african american के साथ तो बहुत ज्यादा जाति हमें देखी जाती है, जैसे हमने जॉर्ज फ्लॉइड के केस में देखी, उनके साथ बहुत ज्यादा जाति देखी गई, वो एक ब्लैक पर्सन थे, ठीक है। तो अमेरिका में ज्यादातर ये जाति हम सदियों से ही देखते आए हैं। आपके क्या विचार हैं, आप क्या सोचते हैं, आप भी कमेंट सेक्शन में बताइए। तो ये था लेक्चर BIPOC movement के बारे में। मैं जल्द ही एक नए एनालिसिस के साथ दोबारा हाजिर होंगी। टिल then पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Thank you very much.